Worksheet 22, आपकी English की Worksheet No. 22, First Light की Poem, Dust of Snow, written by Robert Frost, Dust of Snow पर बेस्ट है, इस Poem के Poet कौन है, Robert Frost, on the basis of your reading of the poem, आपको पढ़ना है, और MCQ ताप questions दे रखे, आपको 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 आंसर देने है, पहला stanza है, the stanza one of the poem is, the way a crow shoved down on me the dust of snow from a hemlock tree, इस जो stanza है, इसका मीनिंग है, कि जो Poet है, वो एक ट्री की नीचा आपके बैठता है, कौन सा ट्री है, हमलोग ट्री और उस ट्री के ओपर एक क्रो बैठा है, जो की उसके ओपर dust particles को किरा देता है, question number first है, what does dust of snow represent here, dust of snow यहाँ पर क्या रिपर्जन करती है, dust of snow यहाँ पर स्नोर फ्लेक्स को रिपर्जन करती है, क्या वर्फ को रिपर्जन करती है, no, क्या वो घपरीघन करती है नो क्या हो पावर अफ नेचर को रिपर्जंट करती है येस वह कि आरो दॉस्ट आफ स्नो तो पाविट wohता है उसका मूट सैड होता है उदास होता है वह रिग्रिट कर रहा ऊता है तो चांडी है उसका मूड बिलुकुล च छेंज हो जाता है तो हीलिंग पावर हीलिंग का मत्तबत है यसे हील कर देना में जब गाप जखम भर जाना तो जो नेचर है यह बहुत सूधिंग होता है यह हमें बहुत कमफट देता है अराम देता है प्रकरती हमारे लिए बहुत ज़दा हीलिंग होती है सेकींड क्वेशन है How did the poet react to the dust of snow falling on him जब उस पर dust of snow किरती है वह कैसे पर डेक्ट करता है क्या वह रिलीव अराम पील करता है विल्कुल बिल्कुल रिलीव हो जाना बेए किसी वह टेंशन से आपप्री हो जाओगे काईड का मतलब हो जाना, अंग्री मतलब नाराज हो जाना, फ्रस्टेट का मतलब भी बिल्कुल परिशान हो जाना, बिल्कुल नाराज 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 हो जाना, बिल्कु तो फिफ्ट और शिख्स जो है वो है option number 1 A तो यह हमारा answer है उसके बस टैंजा 2 है हमारा has given my heart a change of mood and save some part of a day I had reviewed तो जो point है उसका जो heart है वो change हो गया उसका mood change हो गया है और जो बाकी बचा हुआ दिन है वो save हो गया है वो पुरा दिन करता रहा पुरा दिन regret करता रहा पश्तादा रहा उसका mood sad था लेकिन उसका mood है वो क्या हो गया है happy हो गया next question है question number 3 what does the poet not think about the nature जो poet है वो nature के बारे में क्या क्या चीज नहीं सोचता है तो nature heal करता है yes heal भी करता है nature source of joy है हमें खुशी भी देता है it inspires to be positive यह हमें positive रहने के लिए inspiration देता है लेकि nature हमें उदास नहीं करता हुमें sadden नहीं करता तो इसका जो answer है do not think about the nature जो पुशी नहीं सोचता तो वो है it saddens वो हमें उदास करता है nature ऐसा नहीं होता वाकिसब होता है which word describe the poet's mood at the end of the stanza 2 जब stanza 2 खतम होता है तो poet कैसा होता है इरिटेटेटेटी होता है नहीं रिड़िडेटी होता है क्या वो grateful होता है कि वो grateful कह मतलब होता है gratitude कि मततल है uh hope you all know happy होता है delighted होता है preserve and are preserve and how preserving meaning is our that must have a hydrogen perseverance जो पैसे पीरसुएरिंट का मतलब होता है जैसी पी situation हो उसके बाद भी आपको अपने हार नहीं हाने पर्सीवरेंट हो जाता है कि जितने भी हर्डल्स आइं जितने भी प्रॉब्लम्स आइं लाइफ मुझे अपफुल रहना है जो डुट अफ़ पार्टिकल्स उसके उपर गिरते हैं उसकी लाइफ एक सिंग्निफिकेंट चेंच लिया तो इसमें जो पोईट का मूड अप दे तरह प्रॉबर रहे हो उसमें किसी बिपिकल्टी आए आपको परसिस्टंट रहना है आपको डगमगाना नहीं है अभी अनुटबर वट अनूआ हैедा है इस उनर्ळस फ्नुप।य। ours वह स्नुपॉइभ। एंट उसमें वाइट सपनीब स्नुम श्भिघति क्या कि ने कि चोटी चोटी और लिटील चीजे भी हमारी लाइफ में एक बड़ा significant change लेके आती है One may have the worst day or the time of his life. हमारी जिवन में बहुत बुरा दिन हो सकता है, बहुत बुरा समय हो सकता है but a little good thing can be quite amazing. कि छोटी सी कोई अच्छी बात हो जाती है तो बहुत ज़ादा वो अमेजिंग होती है बहुत ज़ादा वो मारी लाइफ में बिग डिफरेंस ला सकती है अगर हमारा बुरा थायम भी चल रहा है तब भी हमें कहराना चाहिए तो यह इस पोईम का थीम या सेंट्रल आइडिया है तो इससना से डस्ट अफ स्नो पोईम पर बेस्ट जो आपकी वक्षिट है और यहां पर आकर फिनिश हो जाती है